Hello everyone, welcome to KV TEACHERS GUILD. So बच्चों, अभी हम डिस्कस करेंगे Class-2 English के Unit-5 के second chapter we are all Indians के NCERT question answers. इससे पहली वीडियो में इस चैप्टर को हमने रीड किया। बहुत सारे बच्चों से हम मिले जो डिफरेंट स्टेट्स के थे। हमने जाना कि उनके वहाँ पर वो कौन से, अ, फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं, कैसी लैंग्वेजेस बोलते हैं, क्या चीज़ें वहाँ की फेमस हैं। अब चैप्टर के एंड में जो क्वेश्चंस गिवन हैं उनके आंसर्स आपको कैसे लिखने हैं वो हम देखेंगे। सो, पहला क्वेश्चन है what do you say when, आप क्या कहते हैं जब you want to enter the classroom, आपको क्लासरूम में एंटर करना है। तो अंदर आने से पहले आप क्या पूछते हैं टीचर से? आप पूछते हैं मे आई कम इन, क्या मैं अंदर आ जाऊं, may I come in. Next, you want to visit the washroom, आपको वॉशरूम जाना है तो आप पूछते हैं may I go to the washroom, may I go to the washroom. Okay, next, you want to borrow a book from your friend, आपको आपके फ्रेंड से कोई बुक लेनी है तो आप क्या पूछते हैं, may I borrow your book please, may I borrow your book please. Okay, then you hurt someone by mistake, गलती से आपने किसी को हर्ट किया, चोट पहुंचाई, तो आप क्या बोलते हैं? आप बोलते हैं sorry. You need a pencil, आपको पेंसिल चाहिए थी, and your friend gives you a pencil, और आपका फ्रेंड आपको पेंसिल दे देता है, उस टाइम पर हम उसे बोलेंगे थैंक यू। ओके, सो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं क्लास में एंटर करने से पहले, may I come in, washroom जाने से पहले may I go to the washroom, किसी से बुक लेने से पहले may I borrow your book please, किसी को हर्ट किया है तो सॉरी, कोई पेंसिल चाहिए और कोई आपको दे देता है so you say thank you. Okay, next, now choose a partner, एक पार्टनर चूज करिए, दो दो बच्चों का ग्रुप बन जाएगा इसमें। आस्क वन अनदर, अब एक दूसरे से क्वेश्चंस आपको पूछने हैं, द फॉलोइंग क्वेश्चंस, एक दूसरे से क्वेश्चन आप पूछेंगे एंड रिप्लाई अकॉर्डिंगली, और रिप्लाई करेंगे। What language do you speak, आप कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं, तो जो भी लैंग्वेज आप बोलते हैं वो आप अपने फ्रेंड को बताएंगे। I speak and then language का नाम। Can you speak more than one language, क्या आप एक से ज़्यादा लैंग्वेज बोल सकते हैं? अगर बोल सकते हैं तो आप कहेंगे यस, और अगर नहीं तो आप कहेंगे no.
Which is your favourite dish, आपकी फेवरेट डिश कौन सी है? तो आप बताएंगे माई फेवरेट डिश इज, जो भी आपको पसंद है खाने में वो नाम बताएंगे। Which is your favourite tree, आपका फेवरेट सबसे पसंदीदा पेड़ कौन सा है? आप अपने फ्रेंड को फेवरेट ट्री का नाम बताएंगे। ओके, तो ये आपके लिए एक्टिविटी है। कौन सी लैंग्वेज आप बोलते हैं, क्या आपको एक से ज़्यादा लैंग्वेज आती है, आपकी फेवरेट डिश और ट्री कौन सा है। Next is let us draw. अब ड्राइंग की एक्टिविटी है। Draw one thing that you like most in your home. आपको आपके घर में कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा पसंद है, उसकी ड्राइंग आपको यहाँ पर करनी है। वो कुछ भी हो सकता है। मान लीजिए आपको आपका रूम बहुत अच्छा लगता है तो उसकी पिक्चर आप ड्रॉ कर सकते हैं। आपके, अ, घर में गार्डन है, गार्डन आपको बहुत पसंद है, वो आप ड्रॉ कर सकते हैं। या कोई चीज़ है, मान लीजिए कोई झूला है आपके घर में, तो वो स्विंग, उसको आप ड्रॉ कर सकते हैं। देख लेते हैं कुछ एक पिक्चर्स, थोड़ा सा आइडिया आपको मिल जाएगा। सो, इस तरीके से आप अपने बेडरूम की या फिर ड्राइंग रूम की पिक्चर बना सकते हैं। कलर भी करेंगे इनमें इस तरीके से, ओके। या फिर पूरा एक घर की भी पिक्चर बना सकते हैं, अगर आपको जैसा घर है आपका वो अच्छा लगता है, या फिर कोई पर्टिकुलर चीज़ अगर है आपके घर में जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद है उसकी पिक्चर भी आप ड्रॉ कर सकते हैं। ये आपका गार्डन है मान लीजिए, या फिर ऐसा कोई स्विंग है वो आपको पसंद है तो उसकी एक कलरफुल पिक्चर आप बना सकते हैं, या फिर ऐसे घर के साथ पूरी फैमिली की पिक्चर भी बना सकते हैं। ओके, चलिए आगे आते हैं। Now let us speak. अब स्पीकिंग की एक्टिविटी है, आपको बोलना है। ये वर्ड्स आप बोलेंगे, bread, bridge, brown, frock, frame, frog, bread, bridge. Bridge मतलब पुल, ये ब्रिज है। ब्राउन ये कलर है। फ्रॉक, फ्रेम जैसे ये एक फोटो फ्रेम है, एंड फ्रॉग ये एक फ्रॉग मेंढक है। Let us listen. Frame sentences using the above set of words given on the previous page. अच्छा, ये आपको कुछ वर्ड्स दिए थे जो इनको आपको यूज़ करना है और सेंटेंसेस बनाने हैं। कैसे? जैसे it was a bright sunny day, bright sunny day था, धूप निकली हुई थी। My brother went to buy bread, okay bread आ गया, मेरा भाई ब्रेड लेने गया। ही क्रॉस्ड द ब्रिज, उसने ब्रिज क्रॉस किया टू रीच द शॉप, दुकान पर जाने के लिए। अब कुछ और ये वर्ड्स को यूज़ करके इस इन सेंटेंसेस आपको बनाने हैं, कहानी आप आगे बढ़ाएंगे। ठीक है, तो भाई को ब्रेड लेने जाना था, उसने ब्रिज क्रॉस किया। देन, अ, वहाँ पर एक फ्रेम के पास में उसने एक फ्रॉग को हॉप करते हुए देखा, एक फ्रॉग देखा।
फ्रॉग जिसने ब्राउन फ्रॉक पहनी हुई थी, जो उसे बहुत फनी लगा। ऐसे कोई भी स्टोरी आप बना सकते हैं। तो चलो ऐसे ही लिखते हैं। So it was bright sunny day and my brother went to buy bread. He crossed the bridge to reach the shop and in the shop shop he saw a frog hopping. Hop बोलते हैं फ्रॉग जैसे कूदता है, हॉपिंग नियर अ फ्रेम। वहाँ दुकान में फ्रेम के पास में एक फ्रॉग हॉप कर रहा था, कूद रहा था। एंड ही वॉज वेयरिंग, उसने पहनी हुई थी अ ब्राउन फ्रॉक। फ्रॉग ने ब्राउन फ्रॉक पहनी हुई थी, frock. And the frog looked funny, the frog बहुत फनी उसको लगा। ठीक है, कोई और स्टोरी अगर आप बना सके इन वर्ड्स को यूज़ करके, वो भी आप बना सकते हैं। ठीक है, ये बस एक एग्जाम्पल है। आगे आते हैं। Now let us write. Writing की एक्टिविटी है। डिस्कस विद योर टीचर, या आप अपनी टीचर से डिस्कस करेंगे, and answer the answer the following questions, और इन क्वेश्चंस को आंसर करना है। What do we call the people who live in India? India में जो लोग रहते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम बोलते हैं Indians. So we call them, उन्हें हम कहते हैं Indians, भारतीय। Okay, name the festival of colours. रंगों का त्योहार कौन सा है? So Holi is the festival of colours. Holi है रंगों का त्योहार, the festival of colours. Okay, next, which festival do you like the most? कौन सा फेस्टिवल आपको सबसे ज़्यादा पसंद है एंड वाई, क्यों? अब इसमें आपका आंसर अलग हो सकता है। हो सकता है आपको होली ही पसंद हो क्योंकि वो उसमें कलर्स आप यूज़ करते हैं, दिवाली पसंद हो क्योंकि आपको लाइट्स पसंद है और उस दिन रंगोली हम बनाते हैं, पूजा करते हैं, सब लोग मिलते हैं। आपको ईद पसंद हो, आपको गुरु पूरा पसंद हो, जो भी फेस्टिवल आपका फेवरेट है। क्रिसमस आपको पसंद हो क्योंकि उस दिन लाइट्स होती है चारों तरफ, क्रिसमस केक आप खाते हैं, वो आपको लिखना है और क्यों पसंद है वो लिखना है। तो इसमें एक जनरल आंसर मैं बता देती हूँ, बाकी आप अपनी तरफ से भी लिख सकते हैं। आप कहेंगे माय फेवरेट फेस्टिवल, नहीं, do you like the most, I like, और फिर फेस्टिवल का नाम, दिवाली, होली, ईद, जो भी है, द मोस्ट. और क्यों पसंद है? क्योंकि वो जॉय और हैप्पीनेस लेकर आता है। ये सभी फेस्टिवल के लिए आप लिख सकते हैं। सारे ही फेस्टिवल जॉय, खुशहाली और हैप्पीनेस लेकर आते हैं। तो आप कहेंगे because I like this the most, because It brings, क्योंकि ये लाता है जॉय एंड हैप्पीनेस। ठीक है, बाकी आंसर सेम, यहाँ पर आपका खुद का आंसर हो जाएगा। जैसे अगर मैं कहूँ I like Diwali the most, मुझे दिवाली सबसे ज़्यादा पसंद है because it brings joy and happiness. Okay, next, now rearrange the jumbled letters. ये जम्बल्ड लेटर्स हैं, आपको रीअरेंज करना है, ठीक करना है इनको। The answer will be the name of languages, और जो आंसर आएगा वो किसी लैंग्वेज का नाम होगा। तो देखिए I N H D I कौन सी लैंग्वेज बन सकती है इससे? H I N D I Hindi, H I N D I. G N I E L H S, ये है E N G L I S H English, E N G L I S H. R U U D, this is U R Urdu, U R D U Urdu, Urdu, Urdu language. E L U T G U, ये चैप्टर में भी आया था। This is Telugu, T E L U G U, T E L U G U. Okay, Hindi, English, Urdu, Telugu. चलिए आगे आते हैं। Now join the given sentences using but. Sentences को ज्वाइन करना है, बट को यूज करके बीच में बट आप लगाएंगे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल सेंटेंस पहला है I like to eat mangoes, मुझे मैंगोज खाना पसंद है। दूसरा सेंटेंस है I don't like to eat apples, मुझे एप्पल्स खाना पसंद नहीं है। तो इन दोनों सेंटेंसेस को आपने ज्वाइन किया। I like to eat mangoes, मुझे मैंगोज खाना पसंद है, but I don't like to eat apples, लेकिन मुझे एप्पल्स खाना पसंद नहीं है। ठीक है, इजी है। अब पहला सेंटेंस है I like milk, मुझे मिल्क पसंद है। I don't like tea, मुझे चाय पसंद नहीं है। तो आप कहेंगे I like milk, मुझे मिल्क पसंद है, but I don't like tea, लेकिन मुझे टी चाय पसंद नहीं है। Next is my grandfather is old, मेरे ग्रैंडफादर ओल्ड बूढ़े हैं। He is strong, वो स्ट्रांग है। तो आप कहेंगे my grandfather is old, मेरे ग्रैंडफादर ओल्ड है, बूढ़े हैं, बट he is strong, लेकिन वो स्ट्रांग है।
Is strong. ऐसा नहीं कि बूढ़े हैं तो वीक हो गए हैं, नहीं, बूढ़े हैं लेकिन स्ट्रांग है। अगला सेंटेंस है I wanted to go out, मैं बाहर जाना चाहता हूँ। आई बाहर जाना चाहता था। I was to tired, मैं बहुत थका हुआ था। टायर्ड मतलब थकना। सो आप कहेंगे I wanted to go out, मैं बाहर जाना चाहता था, but I was tired, I was too tired, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा थका हुआ था। ओके, इस तरीके से दोनों सेंटेंसेस को आप ज्वाइन करेंगे बीच में बट यूज़ करके। ना समथिंग न्यू, कुछ नया। एक पिक्चर दी है आपको, ये क्लासरूम में आप करेंगे, क्लासरूम का सीन है। Students of class two enter the classroom. तो क्या हुआ, क्लासरूम में क्लास टू के बच्चों ने एंटर किया, अंदर वो आए। There is an unfamiliar object on the teacher's table. Teacher की टेबल पर एक अनफेमिलियर, अनफेमिलियर मतलब अनजाना, जिससे आप पहले जो आपने ना देखा हो। फैमिलियर मतलब होता है जिससे आप जानते हैं, पहले आपने देखा है। अनफेमिलियर मतलब जिससे आप फेमिलियर नहीं हैं, जिससे आप जानते नहीं हैं। तो एक ऐसी चीज़, ऑब्जेक्ट रखा था टीचर की टेबल पर जिसे बच्चे जानते नहीं थे। Everyone is curious. Curious मतलब होता है जानने की इच्छा, कुछ जानना जब आप चाहते हैं, आप जिज्ञासु होते हैं तो उसे बोलते हैं क्यूरियस होना। तो सब में जानने की इच्छा थी कि ये क्या रखा है। अंशिका कहती है हे लुक एट दिस, अरे इसे देखो, पॉइंटिंग एट द ऑब्जेक्ट, उसकी तरफ इशारा करके। जोया कहती है does it belong to our teacher, क्या ये हमारी टीचर का है, उनसे बिलोंग करता है। रोहन कहता है बट व्हाट इज दिस, लेकिन ये है क्या। तेजस कहता है it look like a bicycle to me, मुझे तो ये बाइसिकल जैसा लगता है। But it has only one wheel, लेकिन बाइसिकल में दो पहिए होते हैं, इसमें तो एक ही व्हील है, एक ही पहिया है। अब, अ, भव्या कहती है and it has no handle, bicycle में तो हैंडल भी होते हैं, इसमें तो कोई हैंडल भी नहीं है, एक व्हील है, तो व्हील साइकिल में होते हैं, तो ये मुझे बाइसिकल जैसा लगा, लेकिन इसमें कोई हैंडल नहीं है। अ, पामियो कहता है there are no pedals as well, bicycle में तो पेडल्स भी होते हैं चलाने के लिए, इसमें तो कोई पेडल्स भी नहीं है। सिमरन कहती है and it is made of wood, और ये तो लकड़ी का बना है। भव्या कहती है why is there a thread on it, इसमें ये धागा क्यों है, थ्रेड मतलब धागा।
जोया कहती है I don't know मुझे नहीं पता। मे बी शायद we should ask the teacher शायद हमें टीचर से पूछना चाहिए। They go round the table वो घूम के टेबल के दूसरी तरफ़ जाते हैं। They start looking at the object from all sides और हर साइड से वो उस ऑब्जेक्ट को देखने लगते हैं। टीचर एंटर्स टीचर एंटर करती हैं। एवरीवन सभी कहते हैं, नमस्ते टीचर। पामियो कहता है pointing to the object object की तरफ़ पॉइंट करके, इशारा करके ऑब्जेक्ट जो रखा था उसकी तरफ़ वो उंगली करता है और कहता है, ma'am what is this ma'am ये क्या है? टीचर कहती हैं स्माइलिंगली स्माइल करते हुए do you know about Mahatma Gandhi? क्या आप महात्मा गांधी के बारे में जानते हैं? Do you know who he was क्या आप जानते हैं वो कौन थे? जोया कहती है, ma'am Mahatma Gandhi is the father of the nation. Mahatma Gandhi father of the nation, देश के इस राष्ट्र के पिता है, उन्हें हम रा, राष्ट्रपिता भी बोलते हैं। तो वो फादर ऑफ द नेशन है। टीचर कहती है राइट, सही। Gandhi ji led the Indian freedom movement. ये वर्ड थोड़ा सा न्यू है आपके लिए। भारत की फ्रीडम मतलब होता है फ्री होना, स्वतंत्र होना, आज़ाद होना। फ्रीडम मतलब होता है आज़ादी, आज़ादी। और मूवमेंट मतलब होता है आंदोलन। जब कोई चीज़ कराने के लिए हमें किसी के खिलाफ कोई मूवमेंट करना होता है, तो आप जानते हैं पहले भारत अंग्रेज़ों के, अंग्रेज़ों का गुलाम था, हम अब की तरह हम फ्री नहीं थे, तो इंडियन फ्रीडम मूवमेंट हुआ था, भारत, भारत का, भारत की आज़ादी के लिए आंदोलन हुआ था, तो उसको लेड किया था। लेड ये लीडर से बना है, लेड करना मतलब किसी चीज़ में आगे होना, उसे लीड करना। तो गांधी जी लीडर थे, एक तरीके से उन्होंने लीड किया, वो आगे थे इंडियन फ्रीडम मूवमेंट में, भारत की आज़ादी के आंदोलन में। अंशिका कहती है Gandhi ji also gave the message of non violence and peaceful existence. Gandhi ji ने हमें मैसेज दिया non violence. Non violence Hindi में बोलते हैं अहिंसा, मतलब हमें हिंसा नहीं करनी है, किसी को भी मारना पीटना नहीं है, वायलेंट नहीं होना है, एंड पीसफुल एग्जिस्टेंस, शांति से रहना है। गांधी जी ने एक और मैसेज हमें दिया था कि हमें किसी के साथ भी गुस्सा नहीं करना है, मारपीट नहीं करनी है, नॉन वायलेंस तरीके से पीसफुली एग्जिस्ट करना है, शांति से रहना है।
सिमरन कहती है pointing to the object on the table फिर से टेबल पर जो चीज़ है उसकी तरफ वो पॉइंट करती है, इशारा करती है। बट what about that लेकिन इसका क्या, जो चीज़ रखी है ये क्या है? Teacher pointing to the object on the table teacher भी इशारा करती है उंगली से उस ऑब्जेक्ट की तरफ। This object was very dear to Mahatma Gandhi ये ऑब्जेक्ट महात्मा गांधी को बहुत प्रिय था, बहुत प्यारा था। It is called the charkha और स्पिनिंग व्हील इसे हम बोलते हैं चरखा या फिर इंग्लिश में स्पिनिंग व्हील तो ये जो ऑब्जेक्ट है, ये है चरखा या फिर स्पिनिंग व्हील। ओके स्पिनिंग मतलब स्पिन करना मतलब होता है बुनना, और व्हील तो आप सब जानते हैं, इसमें व्हील है। तो टीचर ने नाम बताया, रोहन पूछता है what is it used for ma'am ये किस लिए यूज़ किया जाता है मैम? टीचर बताती हैं, Mahatma Gandhi used it to spin thread Mahatma Gandhi इसे यूज़ करते थे थ्रेड को स्पिन करने के लिए, जो धागा होता है उसे बनाने के लिए। एक सूत काटना उसको बोलते हैं हिंदी में, कि पहले कॉटन कपास होती है, उससे थ्रेड बनाया जाता था एक चरखे की हेल्प से, स्पिनिंग व्हील की हेल्प से। The teacher takes out handkerchief and shows it to the children अभी थोड़ा सा चरखे को हम और डिटेल में देखेंगे कैसे वो काम करता है, पहले पढ़ लेते हैं इसको। फिर टीचर ने एक हैंकी निकाला, रुमाल निकाला और बच्चों को दिखाया। This is made of the thread that is spun on charkha. ये उस थ्रेड धागे से बना है जिसको चरखे पर काता गया है। देखो, ये है स्पिनिंग व्हील, चरखा, और यहाँ पर ये थ्रेड आपको दिख रहा होगा। देखो ये ये चरखे को घुमा के यहाँ से ये थ्रेड बना है इस कॉटन से, कपास से। ये कॉटन है जो हमें प्लांट से मिलती है। तो प्लांट से हमने कॉटन ली, ये कपास ली, इसको चरखे पे स्पिन किया, काता, और वहाँ से थ्रेड्स बनाए, धागे बनाए, और फिर उन थ्रेड्स को, उन धागों को यूज़ करके इस तरीके से बहुत से थ्रेड्स ऐसे लगेंगे, ऐसे लगेंगे, फिर बनता है एक क्लोथ, एक कपड़ा। ओके, ये है गांधी जी चरखे के साथ। तो वापस आते हैं, टीचर बता रही थी कि ये हैंकी वो दिखाती है और बताती है कि इस हैंकी में जो थ्रेड्स हैं, जो जिन धागों से ये बना है, वो चरखा पर उनको स्पिन किया गया है, काता गया है। Mahatma Gandhi wanted to promote local handicrafts. Mahatma Gandhi चाहते थे, वो प्रमोट कर रहे थे। प्रमोट करना मतलब किसी चीज़ को बढ़ावा देना।
बढ़ावा देना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग वो काम करें। और हैंडीक्राफ्ट्स मतलब होता है जो हाथ से क्राफ्ट का काम होता है। एक तो कपड़ा बनता है हमारा फैक्ट्रीज़ में, वो लेकिन मशीन बनाती है और जब हाथ से चरखे के ऊपर हम या फिर कोई भी ऐसा काम करते हैं जो हम खुद से करते हैं, उसे बोलते हैं हैंडीक्राफ्ट। तो गांधी जी प्रमोट करना चाहते थे हैंडीक्राफ्ट्स को। लोकली जो लोग हाथ से काम करते थे उस टाइम पर, उनको बढ़ावा देना चाहते थे। एंड यूज्ड द चरखा, उन्होंने चरखे को यूज़ किया as a symbol for self reliance and independence. बहुत सारे न्यू वर्ड्स हैं इसमें। वो एक सिंबल, एक ऐसा चिन्ह बन गया for self reliance. Self reliance मतलब आत्मनिर्भरता। आत्मनिर्भर क्या होता है? जब हमें किसी काम के लिए दूसरे की ज़रूरत नहीं है। अगर कपड़े आपको पहनने हैं तो आपको कहीं से लेना नहीं है, कपास लाइए, धागा बनाइए, उससे कपड़े बनाइए और आप खुद के बनाए हुए कपड़े पहन सकते हैं। सेल्फ रिलायंस होना उसको बोलते हैं। तो चरखा एक सिंबल बन गया सेल्फ रिलायंस होने का कि हम खुद पर निर्भर रहेंगे और इंडिपेंडेंस का, आज़ादी का। Today a guest will join us. आज हमें गेस्ट ज्वाइन करेंगे जो हमारी क्लास में आ रहे हैं। We will show you how to spin the charkha, और हम आपको दिखाएंगे चरखे से कैसे काटते हैं। All children clap with joy. सब बच्चे खुशी से क्लैपिंग करने लग गए। फिर इनकी क्लास में कोई आए होंगे जिन्होंने इन्हें चरखे से काटना बताया होगा। ओके, आगे आते हैं। Now exercise है match the fruits to the tree they grow on. Fruits को मैच करिए जिस पेड़ के ऊपर वो ग्रो होते हैं, उगते हैं। तो इसमें सबसे पहले है बनाना, ये उगेगा बनाना ट्री पर, और यहाँ पर है बनाना ट्री, तो ये आप यहाँ से मैच करेंगे बनाना को बनाना ट्री से। आगे है कोकोनट, ये ग्रो होता है कोकोनट ट्री पर। इसके बाद है एप्पल, एप्पल ट्री। फिर है ग्रेप्स, ये उगते हैं ग्रेप वाइन पर। वाइन मतलब होता है बेल, इसकी बेल होती है, कोई पेड़ नहीं होता, ऐसे किसी सपोर्ट से वो आगे बढ़ती है। और फिर है मैंगो, मैंगो उगता है मैंगो ट्री पर। ओके, तो ये प्लांट्स किस प्लांट पर क्या होता है ये भी आपको पता होना चाहिए। बनाना आपने देखा होगा, ऐसा होता है बनाना ट्री, बड़ी बड़ी लीव्स इसकी होती है। फिर कोकोनट भी आपने देखा होगा, ये कोकोनट ट्री होता है। सभी ट्रीज भी डिफरेंट है। ये एप्पल ट्री होता है ऐसा। फिर ये ग्रेप वाइन होती है, अंगूर की बेल, और ये है mango tree. Next, Now Phool Dei festival, एक नए फेस्टिवल के बारे में जानते हैं, Phool Dei. This is a festival of flowers. नाम से ही पता लग रहा है हमें, फूल मतलब फ्लावर्स, फूल। तो ये फ्लावर्स का फेस्टिवल है, फूलों का त्योहार है। This festival marks the beginning of spring. Spring मतलब होता है वसंत ऋतु। जब बसंत ऋतु आती है उसकी बिगनिंग में, शुरुआत में ये फेस्टिवल मनाया जाता है। जब फूल देई फेस्टिवल मनेगा मतलब कि स्प्रिंग आ गई है। Children collect different kinds of flowers. Spring season में हम जानते हैं बहुत से फूल खिलते हैं, तो बच्चे अलग-अलग तरह के फूलों को इकट्ठा करते हैं। They go to the houses near their home. उनके घर के पास में जो हाउसेस घर होते हैं वो उनमें जाते हैं। They offer flowers to the elders. फिर वहाँ पे जो एल्डर्स हैं, बड़े लोग हैं, उनको वो फ्लावर्स देते हैं। Sometimes they keep the flowers on the door step. कई बार वो उनके डोर स्टेप, दरवाजे पर भी फूल रखाते हैं। The elders give them rice and jaggery. और जो एल्डर्स हैं वो उन्हें राइस, चावल और गुड़ देते हैं। तो ये है फूल देई फे-, फूल देई फेस्टिवल। ठीक है, कब मनाया जाता है? स्प्रिंग के आने पर। और बच्चे फूल इकट्ठा करेंगे, घर घर जाएंगे, बड़े लोगों को, बड़ों को फूल देंगे या फिर उनके घर के बाहर रखाएंगे। दूसरा फेस्टिवल है Sharad Purnima. Sharad Purnima is celebrated on a full moon night. Sharad Purnima मनाई जाती है जब फुल मून नाइट हो, पूरा चांद जब खिलता है। It is celebrated in the month of Ashwin. ये हिंदी का एक मंथ है अश्विन। अश्विन के महीने में ये मनाई जाती है। अश्विन कब आता है? सितंबर अक्टूबर में। The weather is generally pleasant. इस टाइम पे जो मौसम है वो प्लेजेंट, सुहावना होता है। Sharad Purnima mark the ending of the monsoon season. और शरद पूर्णिमा एक मार्क है, एक पहचान है कि अब मानसून सीजन ख़त्म हो रहा है, जो बारिश का मौसम है वो ख़त्म हो रहा है। नेक्स्ट है Aadi Perukku. Aadi Perukku is the is a Tamil monsoon festival. ये तमिलनाडु का एक मानसून फेस्टिवल है जो बारिश के मौसम में, मानसून सीजन में मनाया जाता है। It is celebrated in the Aadi month. Aadi month कौन से होते हैं? जुलाई से लेकर अगस्त तक। जुलाई और अगस्त, ये दो, शुरुआत से लेकर अगस्त के एंड तक दो महीने आदि मंथ होते हैं, इसमें ये मनाया जाता है। पीपल वर्शिप रिवर कावेरी। वहाँ पर कावेरी नदी है तमिलनाडु में, लोग उसकी पूजा करते हैं। Farmers pray for a good harvest. और फार्मर्स प्रे करते हैं, प्रार्थना करते हैं कि उनकी जो फसल हो, हार्वेस्ट है, कटने के बाद वो एक अच्छी फसल आए, ठीक है, गुड हार्वेस्ट हो। फिर है Pang Lhabsol, Pang Lhabsol festival, बहुत अलग अलग तरह के फेस्टिवल्स हैं। Pang Lhabsol is a festival of Sikkim. ये सिक्किम का एक फेस्टिवल है। सिक्किम को देख लेते हैं इंडिया के मैप में। ये देखो, ये है स्टेट ऑफ सिक्किम, ये ला, ये रहा सिक्किम, ये स्टेट। ओके, तो यहाँ पर मनाया जाता है पांग लहाबसोल। अब इसमें क्या होता है, कब मनाया जाता है? This festival is celebrated in the month of August and September. ये मनाया जाता है अगस्त और सितंबर में। Miss, uh, Mount Kanchenjunga is worshipped on this day. तो जो, uh, माउंट कंचनजंगा है, ये माउंटेन है सिक्किम में, लोग इसकी पूजा करते हैं इस दिन। Mount Kanchenjunga is considered as a protector by the worshippers. वहाँ के जो लोग हैं, वर्शिपर्स मतलब वर्शिप करने वाले, पूजा करने वाले लोग हैं, वो कंचनजंगा माउंटेन को अपना प्रोटेक्टर, प्रोटेक्टर मतलब होता है जो दूसरों से आपको प्रोटेक्ट करे, आपकी रक्षा करे, हिंदी में इसे बोलते हैं प्रहरी, ठीक है। वो, अ, कंचनजंगा माउंटेन को अपना प्रोटेक्टर मानते हैं, ये हमें प्रोटेक्ट करता है, बचाता है। पीपल डांस एंड सेलिब्रेट, लोग इस तरीके से डांस करते हैं और सेलिब्रेट करते हैं। Now the sun is the source of energy on the earth. आप जानते हैं सूरज से, सूरज अर्थ के ऊपर एनर्जी का एक सोर्स है। Do you know any festival that respect the sun? क्या कोई ऐसा फेस्टिवल आप जानते हैं जो सूरज के लिए, सन की रिस्पेक्ट में मनाया जाता है? सो, एक तो, अ, मकर संक्रांति, मकर संक्रांति ये है, और एक है बिहार में ये फेस्टिवल मनाया जाता है छठ, छठ। वैसे मकर संक्रांति में पूजा नहीं होती है, छठ ही आप लिखेंगे, क्योंकि छठ में, अ, छठ फेस्टिवल में लोग, अ, सूर्य भगवान की, अ, सन की पूजा करते हैं, वो गॉड सन को वर्शिप करते हैं। ओके, नेक्स्ट नाउ प्रोजेक्ट है आपके लिए, आस्क योर पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स, अपने दादा दादी या मम्मी पापा से आप पूछेंगे, या फिर रिलेटिव्स किसी, अ, और रिश्तेदार से पूछ सकते हैं, अबाउट अ फोक सॉन्ग और local song that they use to sing in their village. आपके उनके गांव में कोई फोक सॉन्ग, सॉन्ग कोई लोकगीत या कोई डांस होता हो वहाँ पर, या कोई लोकल सॉन्ग जो गाया जाता हो, ask them when they use to sing it, और उनसे पूछो कि वो सॉन्ग कब गाया जाता है। Also learn the song in your mother tongue, आप उस सॉन्ग को याद करेंगे, and then sing it in the class, class में गाएंगे। Present it in the following format, और उसको ऐसे प्रेजेंट करेंगे। पहले सॉन्ग से पहले प्रेजेंटेशन होती है, आप अपना नाम बताएंगे, आप बताएंगे माय नेम इज़ दिस, मेरा नाम ये है, माय पेरेंट्स या फिर grandparents belong to मेरे पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स इस गांव से बिलोंग करते हैं। विलेज का या स्टेट का नाम बताएंगे। माई मदर मातृभाषा है, मदर टंग है, वो क्या है वो बताएंगे। The main idea of my song is blank, और मेरा जो गाना है उसका मेन आइडिया ये है, सॉन्ग किस बारे में है वो बताएंगे। And then sing the song, और उसके बाद गाना शुरू करेंगे। ठीक है, इसी के साथ चैप्टर ओवर होता है। होपफुली सभी कॉन्सेप्ट्स आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। Thank you so much for watching.